बिना कोई भी Maida और बिना आटा और बिना Oil और बिना Butter के आज का ये सूजी का केक ना आप ज़रूर ट्राई करिएगा। केक एकदम सॉफ्ट, स्पॉन्जी और यमी होगा। इसका जो फ्लेवर है ना, ये हमारी एक फेवरेट इंडियन मिठाई के साथ मिलता जुलता है, जो मेरी, आपकी और I think शायद सबकी फेवरेट मिठाई होती है। तो अगर आपको भी मेरी तरह इंडियन मिठाइयाँ बहुत पसंद है ना, तो ट्रस्ट मी आप इस केक के फ़ैन हो जाएंगे। तो आज के इस केक को बनाने के लिए ना सबसे पहले मैं थोड़े से बादाम को भिगो कर रख रही हूँ और क्योंकि बादाम को मैं एक रात पहले भिगोना भूल गई थी, इसीलिए अब मैं इसे गर्म पानी में भिगोऊंगी। तो अगर आप भी मेरी तरह भुलक्कड़ हो ना, तो आप भी इस तरह से अच्छे से पानी को गर्म कर लीजिएगा और उसमें बस थोड़े से बादाम डालिए और इसे पंद्रह बीस मिनट के लिए एक साइड पर रख देंगे। इतने में ही बादाम का जो छिलका है ना, वो इसमें से अलग होना शुरू हो जाएगा। तो अब इसे एक साइड पर रखा मैंने। और इसके बाद अब आज के इस केक के लिए हम कोई Maida या कोई आटा यूज़ नहीं कर रहे हैं, बल्कि मैं ले रही हूँ सूजी, जिसके लिए अब एक ब्लेंडर जार लेंगे और इसमें सबसे पहले हम डालेंगे एक कप जितनी सूजी यानी कि रवा। आप बारीक या मोटी कोई सी भी सूजी ले सकते हो क्योंकि हमें इसे ग्राइंड करना है। और सूजी के साथ ही अब मैं इसमें आधा कप जितनी चीनी भी डाल रही हूँ। इस तरह से ना इस केक के लिए आपको अलग से चीनी को पीसने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और साथ में इसमें मैं डाल रही हूँ फ्लेवर के लिए चार हरी इलायची। तो बस इन सारी चीज़ों को अब हमें अच्छे से ग्राइंड कर लेना है और इसका एकदम फाइन पाउडर बना लेंगे। तो इसे ग्राइंड करने के बाद अभी आप देख रहे हो कि ये जो पाउडर है अब ये हाथों पर लग रहा है। तो इस तरह से हमें सूजी को ग्राइंड कर लेना है। सूजी को जितना अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे ना, उतना अच्छा आपका केक बनेगा। अच्छा, अब इस केक के लिए ना मैं कोई Oil या Butter यूज़ नहीं कर रही हूँ, बल्कि मैं क्या करती हूँ कि मैं लेती हूँ थोड़ा सा Desi Ghee और साथ में इसमें ऐड करती हूँ थोड़ी सी fresh cream. Normal Amul cream ये नहीं है तो malai भी डाल सकते हो। तो इस तरह से मैं दोनों चीज़ों को मिक्स करके यूज़ करती हूँ और टोटल क्वांटिटी इसकी मैंने ली है एक चौथाई कप। आप Butter, Oil या इस तरह से किसी भी चीज़ को मिक्स करके भी ले सकते हो। और साथ में अब इसमें जाएगा एक तिहाई कप जितना दही, नॉर्मल रेगुलर दही है, घर का यूज़ किया है, आप मार्केट वाला भी ले सकते हो। और आधा कप इसमें जाएगा दूध, नॉर्मल उबला हुआ दूध जो रूम टेम्परेचर वाला होना चाहिए। तो इन सारी चीज़ों को हम पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे, तब तक मिक्स करेंगे जब तक कि ये मिक्सचर एकदम क्रीमी हो जाएगा। और इसे मिक्स करने के बाद अब ये जो सूजी और चीनी इलायची का पाउडर हमने बना कर रखा था ना, इसे भी अब हम अपने इस मिक्सचर में डाल देंगे और इसे भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छा, सूजी के साथ ना एकदम परफेक्ट केक बनाने के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है सूजी को रेस्ट करवाना। तो इस तरह से जब आप इसे मिक्स करें ना तो इसे ज़रूर रेस्ट करने के लिए रखिएगा, कम से कम आधा घंटा, अगर टाइम है तो एक घंटे के लिए रख दीजिएगा। और अभी ये मिक्सचर आपको थोड़ा सा पतला भी लग रहा होगा, बट कोई प्रॉब्लम नहीं है, सूजी रेस्ट करेगी, दूध को अब्जॉर्ब करेगी तो फूल जाएगी। तो इसे आधे घंटे के लिए एक साइड पर रख रही हूँ मैं और इतनी देर में बाकी की तैयारी कर लेंगे। तो सबसे पहले हम अपने मोल्ड को तैयार कर रहे हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ये छः इंच का एक एल्यूमिनियम केक टिन लिया है, इसे Oil से ग्रीस कर लेना है और फिर इसमें Butter पेपर लगाएंगे। तो बस हमारा ये मोल्ड तैयार हो गया है।
आ, इसके बाद आज के इस केक को मैं आपको कढ़ाई में बेक करके दिखा रही हूँ। तो इसके लिए कढ़ाई गर्म होने के लिए रख रहे हैं। तो मोटे तले की कोई भी कढ़ाई लेकर इसमें नमक डाल देना है, फिर एक स्टैंड रख दो इसमें और इसे ऊपर से ढक के हमें मीडियम फ्लेम के ऊपर 10 मिनट तक गर्म हो जाने देना है। अच्छा, इतनी देर में अब ये जो बादाम हमने एक साइड पर भिगो कर रखे थे गर्म पानी में, अब ये थोड़े से फूल गए हैं तो इसके छिलके को अब हम निकाल देंगे। तो आप देख रहे हो कि छिलका कितनी ईजीली अलग हो जा रहा है इसमें से। तो अगर आप भी मेरी तरह भुलक्कड़ हो ना तो ये वाला हैक ट्राई कर लेना, आपको बादाम छीलने में आसानी रहेगी। तो बादाम का छिलका निकालने के बाद ना अब हम इसे पतली पतली स्लाइसेस में कट कर लेंगे। तो दो, तीन, चार जितनी भी स्लाइसेस आप इसमें से निकाल सकें ना, एक एक बादाम में से उतनी निकाल लीजिएगा। इसके बाद अब हम चलेंगे अपनी सूजी की तरफ। तो इसे रखे हुए मुझे पूरे 45 मिनट हुए हैं और अभी आप देख रहे हो कि मिक्सचर जो है ये पहले से थोड़ा सा थिक हुआ है, मतलब कि सूजी ने लिक्विड को थोड़ा अब्जॉर्ब करके सूजी फूल गई है। तो ये एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है इस टाइम पर इस लिक्विड की, यानी कि इस बैटर की। अच्छा, अब हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे और बाद में इसकी प्रॉपर कंसिस्टेंसी चेक करेंगे। तो पहले मैं इसमें अब डाल रही हूँ आधा कप जितना Desiccated coconut यानी कि नारियल का बुरादा, और साथ में इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जितना Baking Powder, आधा छोटा चम्मच Baking Soda और एक पिंच इसमें नमक डाल देंगे। अब बस इन सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है, हल्के हाथों से एक ही डायरेक्शन में मिक्स करिएगा। और हाँ, जब हम ये ड्राई केक्स बनाते हैं ना तो इसका जो बैटर है ना ये नॉर्मल केक बैटर से थोड़ा सा थिक होगा। तो अभी मिक्स करने के बाद आप इसकी कंसिस्टेंसी देख रहे हो, ये रिबन फ्लोई कंसिस्टेंसी नहीं है, ये थोड़ा सा थिक बैटर है। तो इस तरीके का बैटर हमें बनाना होगा ड्राई केक्स के लिए। तो परफेक्ट बैटर बनकर तैयार हो गया है। अब इस बैटर को डाल देंगे हम अपने इस ग्रीस किए हुए मोल्ड में। मोल्ड को अच्छे से टैप कर लेंगे। और इसके बाद अब ये जो आमंड स्लाइसेस यानी कि बादाम की स्लाइसेस हमने तैयार करी थी ना, इसको मैं अपने इस केक के ऊपर इस तरह से अरेंज कर रही हूँ। बादाम अगर आपको नहीं डालने हैं इस केक में, आप चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हो। इस केक में ना पिस्ता भी वैसे बहुत अच्छा लगता है, आप पूरा केक बेक करने के बाद पिस्ते से भी गार्निश कर सकते हो इसे। तो बस मोल्ड तैयार हो गया है और ये कढ़ाई भी अब काफ़ी अच्छे से गर्म हो गई है। तो अपने इस मोल्ड को इसमें रख देना है और इसे ऊपर से ढक के अब हम इसे लो मीडियम फ्लेम के ऊपर बेक करेंगे तकरीबन 35 से 40 मिनट तक। टाइमिंग्स थोड़ी सी आगे पीछे हो सकती हैं, 30 मिनट के बाद आप इसे ज़रूर चेक करिएगा। और अवन के लिए आपको इसको प्री हीटेड अवन में 180 डिग्री पर बेक करना है 35 से 40 मिनट तक, या तब तक जब तक कि टूथपिक क्लियर आ जाएगी। तो इसे रखे हुए मुझे पूरे 35 मिनट हुए हैं। वाह, आप देख रहे हो कि कितना अच्छे से ये फूल गया है, हल्का हल्का सा कलर भी आ गया इसके ऊपर। और जब सेंटर में टूथपिक को इंसर्ट करके चेक कर रहे हैं तो ये टूथपिक भी बिल्कुल क्लियर है, इसका मतलब है कि केक अच्छे से बेक हो गया है। तो बस अब हम अपने इस मोल्ड को निकाल कर एक रैक के ऊपर रख देंगे और केक को ना थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे। पूरी तरह से ठंडा नहीं करना है इस केस में, हमें बस हल्का ठंडा करना है। अच्छा, जब तक हमारा ये केक ठंडा हो रहा है तब तक हम अपने इस केक के लिए बनाएंगे एक चाशनी यानी कि शुगर सिरप, जिसके लिए आधा कप जितनी चीनी ली है मैंने और आधा कप प्लस दो बड़े चम्मच जितना मैं इसमें डाल रही हूँ पानी। और साथ में ना तीन से चार ड्रॉप मैं नींबू के रस की भी ऐड कर रही हूँ इसमें, इससे चीनी जो है ना ये क्रिस्टलाइज नहीं होगी। तो बस अब हाई फ्लेम के ऊपर इसे पकाना है जब तक कि सारी चीनी पानी में घुल जाएगी। कोई एक तार या दो तार की चाशनी हमें नहीं बनानी है।
तो बस इसे पकाने के बाद अभी आप देख रहे हो कि सारी चीनी अच्छे से घुल गई है। अच्छा, मैं ना इसमें फ्लेवर डालना भूल गई थी, तो मैं इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर अभी डाल रही हूँ और डाल के मैं बस इसे एक दो मिनट के लिए और पका रही हूँ। तो टोटल हमें चीनी के घुलने के बाद एक दो मिनट तक वैसे भी इसे पकाना ही था। तो बस पकाने के बाद अब फाइनली हमारी ये यमी सी चाशनी यानी कि शुगर सिरप बनकर तैयार हो गया है। इसे ना थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे, पूरी तरह से ठंडा नहीं करना है इसे भी। और इसके बाद अब ये जो केक हमने रखा था एक साइड पर, अब ये थोड़ा सा ठंडा हुआ है, पूरी तरह से ठंडा नहीं है ये केक, अभी भी अभी भी हल्का सा वार्म है ये। तो इसी स्टेज के ऊपर अब हम अपनी इस चाशनी को इसके ऊपर पोर करेंगे। बट उससे पहले फोक लेंगे या फिर किसी टूथपिक या चाकू के साथ ना हम अपने इस केक को इस तरह से जगह जगह पर प्रिक कर लेंगे, ताकि जब चाशनी पोर करें तो वो अंदर तक अब्जॉर्ब हो सके। और इसके बाद अब सबसे पहले एक बार चाकू से साइड्स को अलग कर लेना है। अभी हम डीमोल्ड नहीं कर रहे हैं, बट फिर भी एक बार चाकू से साइड्स को अलग कर लेंगे। और अब ये जो चाशनी हमने बना कर रखी थी ना, ये भी अभी हल्की सी गर्म है। तो हल्का गर्म केक और हल्की गर्म चाशनी हमें लेनी है और इस चाशनी को अब हम डाल देंगे अपने इस केक के ऊपर। और डालते ही आप देख रहे हैं कि केक कितना अच्छे से इसको अब्जॉर्ब करता जा रहा है। सूजी का केक है ना, तो बहुत ज़्यादा अच्छे से चाशनी को अब्जॉर्ब करेगा और खाने में इसका टेक्सचर और टेस्ट बहुत ज़्यादा गजब का आएगा। अच्छा, सारी चाशनी को मैंने पोर नहीं किया है, थोड़ी सी चाशनी को हम रख लेंगे, इसे हम बाद में सर्विंग के टाइम पर यूज़ करेंगे। तो अब इस मोल्ड को हमें एक साइड पर रख देना है आधे पौने घंटे के लिए। इतने में सारी चीज़ें ठंडी भी हो जाएंगी और चाशनी केक के अंदर तक अब्जॉर्ब हो जाएगी। तो इसे तकरीबन एक घंटे तक मैंने एक साइड पर रखा। फाइनली हमारा केक अच्छे से ठंडा भी हो गया है। अब हम इसे डीमोल्ड करेंगे। तो बोर्ड या प्लेट को इसके ऊपर रखो और उल्टा करके केक को निकाल लेंगे। केक बहुत ईजीली डीमोल्ड हो जाएगा। वाओ, इस केक का टेक्सचर, कलर देख रहे हो आप, कितना यमी लग रहा है ये केक। एकदम सॉफ्ट, स्पॉन्जी और जालीदार है और ये चाशनी के साथ लपालप वाला ये केक बहुत ज़्यादा यमी बनता है। इस केक का जो फ्लेवर है ना, ये आपको बिल्कुल गुलाब जामुन जैसा लगेगा। तो वो चाशनी में डिप्ड पर बिना फ्राई किए बेक्ड गुलाब जामुन जैसे आप खा रहे होगे ना, बिल्कुल वैसा लगेगा आपको। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है ये। और स्लाइसेस में बस कट करके इसको सर्व कर लो। और अंदर का टेक्सचर आप देख रहे हो केक का, एकदम परफेक्ट बना है ये केक। तो बिना Maida और बिना आटा सूजी के साथ मैंने इसे बनाया है और फ्लेवर्स इसके बहुत ज़्यादा मज़े के हैं। आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और सर्विंग के टाइम पे भी बस थोड़ी सी और चाशनी सर्व करो इसके ऊपर और फिर इसे ट्राई करो। सच में ये इतना टेस्टी बनता है कि इसको एक बाइट लेने के बाद आप रुक ही नहीं पाओगे और पूरी स्लाइस ख़त्म करके ही हटोगे। ये इतना ज़्यादा पसंद आएगा आपको। तो ट्राई करो मेरी इस रेसिपी को। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।